हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का rvedu tube में। तो स्टूडेंट आज हम आप लोगों के लिए क्वेश्चन लेकर के आए हैं। ये क्वेश्चन क्लास 9 की मैथ से चैप्टर नंबर 2 पॉलिनोमियल से लिया गया है। तो आज इस वीडियो में हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। आप बस वीडियो को ध्यान से देखिए, अंत तक देखिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों को भी शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन है हमारे पास, find the following product using appropriate identity. देखो ये हमें दिया गया है और ये दिया गया है, इसकी प्रोडक्ट फाइंड करने हैं जो क्लास 9 की मैथ के चैप्टर 2 में जो आइडेंटिटीज हैं उनका यूज करके। पहला क्वेश्चन है हमारे पास x plus 3 into x plus 3। दूसरा क्वेश्चन है हमारे पास x minus 3 into x plus 5। तो ये दो क्वेश्चन है। मैं इन क्वेश्चंस को एक एक करके solve करूंगा और फिर आपको दिखाऊंगा कि इसका क्या answer होगा। ठीक है, तो आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले लें या फिर आपकी बुक में लिखा होगा तो कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। Solution first, okay, we have question है हमारे पास x plus 3 x plus 3। Okay दोस्तों, इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं, x plus 3 x plus 3 है तो इसको लिख सकते हैं x plus 3 whole square. ठीक है, इसको ऐसे हम राइट कर सकते हैं क्योंकि दो बार है तो उसको स्क्वायर राइट कर सकते हैं। देखो आपने एक आइडेंटिटी पढ़ रखा होगा a plus b into a plus b, तो इसको हम ऐसे राइट कर सकते हैं a plus b whole square. Okay, और इस आइडेंटिटी की वैल्यू होती है a square plus 2ab और प्लस बी स्क्वायर। तो बेसिकली हम लोग ये वाली आइडेंटिटी यूज करने वाले हैं। तो ये आपकी बुक में आइडेंटिटी नंबर फर्स्ट है, तो यहाँ पे राइट कर लेंगे using identity first we get. तो ये हमारे पास आइडेंटिटी फर्स्ट है और यहाँ पर a की वैल्यू है x और b की वैल्यू है 3। तो यहाँ पे रखेंगे तो क्या हो जाएगा, x plus 3 whole square is equal to, देखो यहाँ से a is equal to है x और b is equal to है 3। ठीक है, तो हो क्या जाएगा, देखो x का whole square plus 2 into x into 3 और प्लस 3 का होल स्क्वायर। अब x का होल स्क्वायर कितना होगा, x square, 2 into 1 into 3 तो 2 3 जा 6, साइन सभी का प्लस है तो प्लस ही आएगा, ठीक, 6 इंटू x हो जाएगा 6x और 3 का स्क्वायर कितना हो जाएगा 9। तो ये हमारा answer हो जाएगा इस क्वेश्चन का x plus 3 whole square. ठीक है, तो ये हमारा answer हो जाएगा इस क्वेश्चन का। तो आप वीडियो को पॉज करके राइट डाउन कर लें या फिर स्क्रीनशॉट ले लें।
इसी प्रकार से हम सेकंड क्वेश्चन का answer फाइंड करेंगे। सॉल्यूशन सेकंड we have, क्या है हमारे पास, x minus 3 x plus 5। ठीक, अब इसको हम आइडेंटिटी नंबर 4 से solve करेंगे। Using identity 4 we have, identity 4 क्या कहता है, देखो x plus a x plus b is equal to x square plus a plus b x और प्लस a into B. तो ये हमारा होता है। अब यहाँ पर देखो मैं पहले समझा दूं कि x क्या होगा। देखो x का तो x दिया ही हुआ है, a की जो वैल्यू है ना वो -3 दिया हुआ है और b की वैल्यू +5 दिया हुआ है, तो प्लस हम लिखते नहीं हैं, माइनस की वैल्यू को हम ब्रैकेट में रखेंगे। किस में रखेंगे, ब्रैकेट में। तो चलिए फिर पुट करते हैं, x minus 3 x plus 5 is equal to, यहाँ पर हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस, यहाँ पहले बिग ब्रैकेट लगा लेंगे, क्यों, क्योंकि माइनस की वैल्यू जो है वो ब्रैकेट में आएगी, तो यहाँ पर इसको रखेंगे -3। ओके, अब यहाँ पर साइन क्या है, प्लस, तो इसको प्लस रखेंगे, b की वैल्यू कितनी है 5, और यहाँ पर बिग ब्रैकेट क्लोज कर देंगे, इंटू एक्स प्लस, देखो a की वैल्यू है -3, तो माइनस की वैल्यू ब्रैकेट में रखेंगे और b की वैल्यू है 5। ओके, इसको solve करेंगे तो देखेंगे कितना आएगा, एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर ही रहेगा। जब ब्रैकेट ओपन करेंगे तो देखो ये माइनस का 3 हो जाएगा, क्या हो जाएगा, माइनस का 3 हो जाएगा। नंबर बढ़ा है 5 का तो साइन तो प्लस आ जाएगा, 5 minus 3 is equal to 2, और 2 इंटू एक्स कितना हो जाएगा, 2x। ठीक, अब देखो माइनस इंटू प्लस माइनस हो जाएगा, 5 3 जा 15, कितना हो जाएगा, 5 3 जा 15। तो ये हमारा answer हो जाएगा स्टूडेंट। इसका answer कितना आ जाएगा, देखो x square plus 2x minus 15। तो आप चाहो तो वीडियो को पॉज करके इसे राइट डाउन कर लो या फिर स्क्रीनशॉट ले लो।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो अगर जरा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए thank you class.